Hindustan copper limited Bharat सरकार की कंपनी है, बहुत अच्छी कंपनी है, सरकारी कंपनी है, शॉर्ट में इसे HCL बोलते हैं, hindustan copper limited. इसमें जो है अप्रेंटिसशिप की जगह निकल के आई है, काफ़ी सालों में जो है पिछले सालों से जगह निकल रही थी, इस बार भी जो है वो जगह निकली है। काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जगह निकली हुई है, काफ़ी ट्रेड के लिए जगह निकली हुई है। अगर आप सरकारी कंपनी से अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो इससे बिल्कुल कर सकते हैं और इसके लिए आपको फॉर्म की कोई फ़ीस नहीं देना है। सिलेक्शन जो है वो मेरिट बेस पे होने वाला है। और आज इस वीडियो के माध्यम से सारी जानकारी आपको दूंगा। आशा करते हैं कि आप लोग पूरा वीडियो देखेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले सभी छात्रों से निवेदन है कि यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे प्रेस कर दें, क्योंकि ऐसी ही जानकारी मैं आप लोगों को देता रहता हूँ। नमस्कार, मैं सत्येंद्र कुमार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel ITI 360 degrees में। चलते हैं नोटिफिकेशन की ओर और वहां से आपको सारी चीज़ें दिखाता हूं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नोटिफिकेशन hindustan copper limited और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एंटरप्राइजेस है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अप्रेंटिसशिप की जगह निकली हुई है, खेतरी कॉपर कॉम्प्लेक्स के लिए निकली हुई जगह और इसमें जो है ऑल इंडिया के बच्चे जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ऑनलाइन अप्लीकेशन में कौन कौन सी ट्रेड के लिए जो है वो जगह है। सबसे पहले तो अगर कोई आईटीआई भी नहीं किया है, सिर्फ टेंथ पास किया है तो दो जो है मेट माइंस और ब्लास्टर माइंस, इनमें जो है ट्रेनिंग की ड्यूरेशन तीन साल होने वाली है, इसमें दो साल होने वाली है। इसमें जो है वो टेंथ पास कोई अगर है तो वही जो है फॉर्म भर सकता है, अगर सिर्फ टेंथ पास है तो वो छात्र भी फॉर्म भर सकते हैं। इसमें टेक्निकल क्वालिफिकेशन में कुछ नहीं चाहिए और सिर्फ टेंथ पास चाहिए। और बाकी जो आईटीआई के छात्र हैं उनके लिए तीन से लेके वैकेंसी नंबर तीन से लेके और तेरह तक ये सारी टेंथ पास होने चाहिए और आईटीआई, एनसीवीटी और एससीवीटी दोनों में से किसी से होगा वो चल जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पर, तो डीजल मैकेनिक के लिए जगह निकली हुई है, दस पोस्ट है, फिटर के लिए तीस है, टर्नर के लिए पाँच है, वेल्डर के लिए पच्चीस है, इलेक्ट्रीशियन के लिए चालीस है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स के लिए छः है, ड्राफ्टमैन सिविल के लिए दो है, ड्राफ्टमैन मैकेनिक के लिए तीन है, कंप्यूटर ऑपरेटर कोपा के लिए जो है वो दो वैकेंसी है, सर्वेयर के लिए पाँच है और आरएसी के लिए जो है दो वैकेंसी है। टेंथ पास चाहिए और यहाँ पर जो है आईटीआई, एनसीवीटी और एससीवीटी सोना हो, होगी संबंधित ट्रेड से। और जो है ट्रेनिंग की ड्यूरेशन की बात करें तो डीजल मैकेनिक के लिए दो साल की होने वाली है, बाकी सभी ट्रेड के लिए जो है वो एक साल की यहाँ पर ट्रेनिंग होगी। टोटल वैकेंसी की बात करें तो दो सौ नब्बे टोटल वैकेंसी है। बाकी आप लोग कैटेगरी वाइज बात करें तो यहाँ पर आप लोग कैटेगरी वाइज जो है वो देख सकते हैं। जनरल वाले S C, S T, O B C, E W S के लिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब बात करते हैं अदर चीज़ों पे, तो सबसे पहले जो है क्वालिफिकेशन जो है आ, वो आप लोगों को मैंने बता ही दिया है। और जो तीन से लेके तेरह तक है वहाँ पर आप लोगों को जो है tenth plus I T I, N C B T, S C B T से होना चाहिए। और पोस्ट नंबर एक दो है उसमें सिर्फ जो है आपका टेंथ पास चल जाएगा। और जो दो आईटीआई पास हुए हैं वो दो हज़ार उन्नीस से जो है पहले के हैं 2019 तक के हैं तो ठीक है, उससे पहले के हैं तो वो लोग एक एफिडेविट जो है यहाँ पर बना के देंगे, इसमें लिखा हुआ है। बाकी उनका भी फॉर्म जो है यहाँ पर भर जाएगा। बाकी जो हायर एजुकेशन वाले हैं, डिप्लोमा बीटेक वाले हैं, उनको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, उनको यहाँ पर डिक्वालीफाई कर दिया जाएगा। बाकी एज की बात करें तो एज जो है वो 18 से 30 के बीच में होनी चाहिए और यहाँ पर पाँच साल का relaxation O B S C S T वालों के लिए, ओ बी सी के लिए तीन साल का रिलैक्सेशन है। बाकी ट्रेनिंग पीरियड मैंने आपको बता दिया है, stipend as per central government rule रहेगी। अब बात करते हैं कि सिलेक्शन कैसे होने वाला है। तो देखिए थर्टी परसेंट वेटेज दिया जाएगा I T I के लिए और जो तो सेवेंटी परसेंट वेटेज दिया जाएगा वो टेंथ के लिए जाए दिया जाएगा। तो सीरियल नंबर तीन से लेकर तेरह तक जो है वो ये रहेगा कि आईटीआई के छात्रों के लिए है तो जो है सत्तर परसेंट टेंथ क्लास का परसेंटेज लगेगा और तीस परसेंट जो वो आईटीआई का परसेंटेज लगेगा। बाकी सीरियल नंबर एक से दो तक जो है जिसमें सिर्फ टेंथ योग्यता चाहिए वहाँ पर हंड्रेड परसेंट टेंथ का ही परसेंटेज बेस पे जो है वो मेरिट बनने वाली है। अप्लाई कैसे करेंगे? अप्लाई करने के दो स्टेप हैं इसमें। स्टेप वन में जो है आप लोगों को अप्रेंटिसशिप की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। अप्रेंटिसशिप की वेबसाइट पे कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पर पहले आप स्टेप में जो है अप्रेंटिसशिप की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। सेकंड स्टेप में जो आपको ऑफिशियल वेबसाइट है hindustan copper limited की, तो W W dot Hindustan copper dot com इस वेबसाइट से जाके जो है अपना फॉर्म कंप्लीट करना पड़ेगा। और फॉर्म कंप्लीट करने के बाद जो आप एक्नॉलेजमेंट है, जो फॉर्म की रिसिप्ट है, उसको जो है वो फॉर्म अपने पास रख लेंगे और उसको जो है फ्यूचर के लिए यूज कर पाएंगे। जिसका भी अगर सी जी पी ए में है तो वो परसेंटेज को निकालने के लिए 9.5 से गुणा कर देगा। यहाँ पर सारी चीज़ें जो है वो लिखी हुई हैं। और बात करें अब इंपॉर्टेंट डेट की, अगर किसी भी पॉइंट पे कोई भी फेक इन्फॉर्मेशन आप लोग देते हैं तो आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें, की डेट्स की बात करें तो ऑनलाइन जो अप्लीकेशन है वो 22 नवंबर से स्टार्ट हो गए हैं और एज का जो कट ऑफ है वो आप लोगों का एक नवंबर से काउंट किया जाएगा। ऑनलाइन फॉर्म जो है वो आप लोग 12 दिसंबर तक भर सकते हैं और 31 दिसंबर तक जो है वो publish publication of short listed candidate list, तो इकतीस दिसंबर तक जो है वो कैंडिडेट लिस्ट भी आ जाएगी कि किन लोगों का सिलेक्शन हुआ है। आशा करते हैं कि आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। फिर भी आपको कोई जो है कन्फ्यूजन होता है आपके मन में तो इस कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपकी हेल्प करने की, आपको समझाने की कोशिश करेंगे। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।